तो दोस्तो आपने टीवी चला के बहुत देखा होगा कि जो आपके फेवरिट चैनल है उनके जो नंबर है वो जो कमपनी है वो ते करती है नाहीं हमारे हिसाब से यह नंबर ते होते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे एक ट्रीक दिखाने वालों कि वो ट्रीक अगर आप अपना होगी तो आप अपने हिसाब से आपके जो भी फेवरिट चैनल है उनके नंबर दोस्तो यहाँ पर आप सेट कर सकते हों तो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है गनेश आप देख रहे हैं टेकनिकल टीचर चलिए आज कुछ नया सीखते हैं तो दोस्तो जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हों मैंने यहाँ पर एक नंबर जो है रिमोट से दबाया है और यहाँ पर जो मेरा फेवरिट चैनल है उसको मैंने सेट करके रखका हुआ है मैं यहाँ पर दो दबाऊंगा तो जैसे मैंने सेट किया हुआ है उसी प्रकार से यानि कि चैनल के जो नंबर है वो कुछ अलग है लेकिन मुझे यहाँ पर मेरे हिसाब से मैंने जो नंबर से दोस्तो यहाँ पर सेट करके रखके हुई है तो इस प्रकार की सेटिंग मैं आ फिर दूसरा वाला है टीश टीवी है तो आप मुझे comment किजिए comment में आप मुझे बताइए कि आपके पास जो भी setup box है उसके हिसाब से मैं आपको यहाँ पे दिखा सकते हूँ तो menu का जो button है दूस्तों यहाँ पे आपको press करना है user setup में चले जाना है और यहाँ पे एक favorite नाम का option आपको मिल जाएगा इस option पे आपको यहाँ पे चले जाना है तो यहाँ पे सबसे पहले जो भी channel आपको set करना है उनको आप यहाँ पे खोल लीजे तो मैंने यहाँ पे 1455 इस प्रकार से एक channel यहाँ पे खोल के रखा हुआ है मैं user setup में जाओंगा menu का button दबाओंगे फेवरेट में चला जाओंगा और यहाँ पे मुझे क्या करना है खाली ok का जो button है उस पर मुझे press करके इस list में दोस्तो जो भी मेरे channel फेवरेट है उनको मुझे यहाँ पे add कर लेना है तो मैं remote की मदद से यह कर सकता हूँ आप इस प्रकार से कर सकते हूँ जितने भी channel आपको लगाने है वो यहाँ पे लगा दीजे उसके बाद exit का button दबाएगे तो यह आपको save करने के लिए बोलेगा तो हम save करेंगे जैसे save करेंगे ना तो दोस्तों यहाँ पे channel पे यहाँ पे देखे मैं एक number का button दबा रहा हूँ तो यहाँ पे एक number पे जो मैंने channel यहाँ पे set करके रखा हुआ है favorite के दरु तोर पर वो लगेगा मैं no दबाऊंगा तो no का channel जो मैंने favorite के यहाँ पे set करके रखा हुआ है वो यहाँ पे लगने वाला है तो यानि कि जो भी channel यहाँ पे जो हमारा provider होता है service provider वो कुछ अलग प्रकार से आपको यहाँ पे number देता है तो गो number आप द्यान में नहीं रख सकते हैं या फिर थोड़ा मुश्किल हो जाता है तो इस प्रकार से आप menu में जाएंगे उसके बाद setup में जाएंगे और favorite में जाओगे तो इस प्रकार से आप कुछ सा भी channel दोस्तो आपने खुद के हिसाब से यहाँ पे उसको number जो है set करके रख सकते हैं दोस्तो इस प्रकार के जो problem आपको आ रहा है आप इस वीडियो की मदद से उसको solve कर सकते हैं दोस्तो इस प्रकार के और technical के tricks देखने के लिए WhatsApp के tricks देखने के लिए चैनल को subscribe किजिए वीडियो को like और share कर दीजिए दोस्तो मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमशकार